हेलो एवरीबॉडी, क्या आप दसवीं बारहवीं में फैल हैं? क्या आप आगे पढ़ना चाहते हैं और वो भी घर बैठे? बिल्कुल कम रेट में आप दसवीं या बारहवीं कर सकते हैं घर बैठकर। यदि आप जाना चाहते हैं पूरी डिटेल को तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और हमारे चैनल पर जिसका नाम है Knowledge Tv desi taau। कैसे हो आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ एक या दो वीडियो जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल ज़रूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। और दोस्तों यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपका लाइक करने में कुछ भी नहीं जाता है, लेकिन आपके एक लाइक से मुझे बहुत कुछ मिल जाता है। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। तो दोस्तों यदि आप दसवीं या बारहवीं फैल हैं और आप आगे पढ़ना चाहते हैं, आप दसवीं करना चाहते हैं, आपने किसी भी बोर्ड से दसवीं की आप फेल हो गए कोई दिक्कत नहीं है, आपने बारहवीं की कोई दिक्कत नहीं है, आप फेल हो गए तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आपके पास एक गोल्डन चांस है, एक सुनहरा मौका है, समय है आपके पास। अब आप दसवीं या बारहवीं कर सकते हैं। आप किसी भी उम्र के हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों। आप इंडिया में कहीं से भी हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों। आप दसवीं या बारहवीं अब घर बैठे कर सकते हैं, केवल आपको पेपर देने की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों Haryana Open ने दसवीं और बारहवीं के फ्रेश फॉर्म मांग लिए हैं, ऑनलाइन फॉर्म भरने शुरू कर लिए हैं। मैं आपको इस वीडियो में फीस भी बताऊंगा कि कितनी फीस लगेगी और क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए फॉर्म भरते समय, क्या-क्या सावधानी आपको रखनी है ताकि आपका फॉर्म गलत ना हो। इस वीडियो को आप आगे देखते रहिएगा। और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को अभी लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों हम हरियाणा बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर चलते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आप हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड। और दोस्तों Haryana Open और हरियाणा बोर्ड की जो वैल्यू है वो लगभग बराबर है दोस्तों, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता इन चीज़ों में। यहाँ पर देख सकते हैं open school registration fresh candidate 2019-20, fresh candidate के फॉर्म यहाँ पे निकल चुके हैं दोस्तों। यहाँ पे बताया गया कि आप स्टूडेंट ध्यान दें, आप जो अपना आधार कार्ड डाल रहे हैं वो आप सही डालें। यदि आप अपना आधार कार्ड नंबर गलत डालते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए दसवीं के लिए अलग से लिंक है, प्लस टू के लिए अलग से लिंक है दोस्तों। अब बात करते हैं फीस की। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, 10th class की यहाँ पे बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फीस स्ट्रक्चर है ये। एग्जाम फीस नौ सौ रुपये दोस्तों, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट फीस सौ रुपये है पर सब्जेक्ट। एक सब्जेक्ट यदि आप प्रैक्टिकल लेते हो तो सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, नौ सौ रुपये आपकी फीस है, ठीक है, ये आपकी फीस लगेगी। उसके बाद में 12th की यदि बात करें तो यहाँ पर देखिए नौ सौ रुपये फीस है, पचास रुपये माइग्रेशन फीस है, दो सौ रुपये एडिशनल सब्जेक्ट फ़ी है यदि आप एक्स्ट्रा सब्जेक्ट लेते हैं तो, छठा सब्जेक्ट लेते हैं तो, और सौ रुपये पर सब्जेक्ट प्रैक्टिकल फीस है यदि आप प्रैक्टिकल सब्जेक्ट वाले, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट लेते हैं तो ये आपकी फीस लगेगी दोस्तों, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि कब तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह सात से फार्म शुरू हो चुके हैं दोस्तों, तीस नौ दो हज़ार उन्नीस तक फार्म भर सकते हैं आप नॉर्मल फीस में। उसके बाद में दसवें महीने की एक तारीख से लेकर इकतीस दस तक आप सौ रुपये लेट फीस देकर फार्म भर सकते हैं। उसके बाद में तीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक आप तीन सौ रुपये लेट फीस देकर फार्म भर सकते हैं। उसके बाद में इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक हज़ार रुपये लेट फीस देके आप फार्म भर सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट अपने मोबाइल पे लेके रखें ताकि आपको ध्यान रहे, माइंड में रहे कि आपकी जो डेट है वो कब तक है और कितनी फीस लगेगी, ठीक है। फीस का और डेट का आपको पता चल गया दोस्तों। आपको कोई दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, आप इस नंबर ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं, आपको पूरी हेल्प की जाएगी दोस्तों। ये हरियाणा बोर्ड के, हरियाणा ओपन बोर्ड के कॉन्टैक्ट नंबर है, कॉन्टैक्ट ईमेल आईडी है। अब बात करते हैं कि क्या-क्या सावधानी रखनी है और क्या-क्या आपको चाहिए है। तो यहाँ पर click here for, for tenth registration आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ आपके जो आवश्यक दिशा निर्देश है वो आ जाते हैं यहाँ पे, और यहाँ पर पढ़ लीजिए। जिन परीक्षार्थियों के द्वारा हरियाणा मुक्त विद्यालय की सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी परीक्षा मार्च 2020 फ्रैक्स कैटेगरी के लिए आवेदन करना है, वे बोर्ड की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन फार्म है दोस्तों। ऑनलाइन आवेदन करते समय परीक्षार्थी द्वारा सभी प्रविष्टियां सही दर्ज की जाएं तथा ऑनलाइन आवेदन के समय केवल अपना माता पिता, भाई बहन आदि का ही मोबाइल नंबर दर्ज करें, किसी दुकानदार का, कैफे वाले का मोबाइल नंबर ना दर्ज करें, ताकि बोर्ड द्वारा छात्र हित के दृष्टिगत समय समय पर जो जानकारियाँ दी जाती है वे आपको सीधे पहुँच सके, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि आपको जो अपनी नाम वाम है, कैटेगरी वगैरह है, सब कुछ सही मेंशन करनी है, गलत भरोगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे इस पॉइंट में आपको देखना है सेकेंडरी क्लास के लिए क्या क्या चाहिए। तो सेकेंडरी परीक्षा के लिए वांछित दस्तावेज, जन्म प्रमाण पत्र या विद्यालय छोड़ने का प्रमाण पत्र या सरकारी अस्पताल द्वारा जारी जन्मतिथि संबंधी प्रमाण पत्र जो संबंधित सक्षम अधिकारी से प्रति हस्ताक्षरित हो। ठीक है, जिस प्रमाण पत्र के आधार पर छात्र ऑनलाइन आवेदन करता है उस प्रमाण पत्र को भी ऑनलाइन आवेदन के समय स्कैन करके साथ संलग्न किया जाना जरूरी है, अन्यथा अनुक्रम जारी नहीं किया जाएगा, रोल नंबर नहीं आएगा। तो आपको दसवीं के यदि आप फार्म भरना चाहते हैं, आपके पास या तो जन्म प्रमाण पत्र है, केवल जन्म जन्म प्रमाण पत्र और आधार कार्ड से आप फार्म भर सकते हैं, या फिर आपके पास विद्यालय छोड़ने का प्रमाण पत्र है, या फिर आपके पास फेल होने का प्रमाण पत्र है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, और उसको स्कैन भी किया जाता है जो भी आप डॉक्यूमेंट लगाओगे। उसके बाद में है सीनियर सेकेंडरी के लिए वांछित दस्तावेज, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड जिसकी सेकेंडरी परीक्षा हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के समकक्ष मान्य प्राप्त है से सेकेंडरी अंग्रेजी विषय सहित पास प्रमाण पत्र, सेकेंडरी पास होने के उपरांत डेढ़ वर्ष एक वर्ष छः माह का गैप होना अनिवार्य है। दोस्तों आप यदि फार्म भरना चाहते हैं प्लस टू का, तो आपके पास क्या होना चाहिए, दसवीं की मार्कशीट होनी चाहिए, किसी भी बोर्ड से हो कोई दिक्कत नहीं है। और आपके पास दसवीं के बाद में डेढ़ साल का गैप हो तो आप ये फार्म अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और परीक्षा आपकी मार्च 2020 में कराई जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से है जो आप अपना फार्म है वो भर सकते हैं। डॉक्यूमेंट मैंने आपको बता दिया क्या क्या चाहिए। प्लस टू के लिए आपकी दसवीं के मार्कशीट, आधार कार्ड चाहिए, फोटो और साइन चाहिए। दसवीं के लिए आपकी दसवीं का फाइल का सर्टिफिकेट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जन्म प्रमाण पत्र तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये थी ज़रूरी जानकारी। फीस आपको पता चल गई, लास्ट डेट आपको पता चल गई, एग्जाम कब होगी वो पता चल गई, कंडीशन क्या है वो आपको पता चल गई। ठीक है, तो यदि आप फार्म भरना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं और किसी कैफ़े वाले से भी करवा सकते हैं। लेकिन जो भी करें आप सही तरीके से करें ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। फार्म भर के आपको भिवानी बोर्ड का जो ओपन का एड्रेस है उस एड्रेस पर आपके सभी डॉक्यूमेंट पहुँचाने हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।